घन जीवामृत प्रकार दो भी जीवामृत अमृत पानी या घन जीवामृत प्रकार एक जैसे ही काम करता है थोड़ा से इसमें परिवर्तन है इसमें किसी दाल के आटे के बदले में यहां 5 किलो केले के फल को मिलाए जाता है इसमें जो आवस्चक सामगरी है, 100 किलो ताजा गोबर, 5 लिटर ताजा गोमूत्र, 5 किलो पका हुआ केला, कोई भी केला जो आपके घर के आसपास प्राप्त होता है, उसका फल का वजन 5 किलो नाप कर ले ले, 1 किलो गोड़, जो खाने वाला गोड़, सबसे पहले किसी प्ला कर उसका पेस्ट बना लिजे, और 1 किलो गोड़ को 1 लिटर गोमूत्र में पीस कर अच्छी तरह से मिला दें, और बचेवे गोमूत्र को भी इसमें आपस में मिला दें, इस प्रकार से केले, गोमूत्र और गोड़ के घोल को घड़े में अच्छी तरह से मिला दें, और पन्नी पर फैले हुए गोबर में इसको केले गुड के 3 लिटर के चड़काओ करें उसके बाद इसको अच्छी तरह से मिलाएं यानी गुड और बेसन के घोल को गोबर में अच्छी तरह से मिला लें ताकि ये ठीक प्रकार से मिल जाए फिर बचे हुए 3 लिटर को फिर गोबरा चड़काओ करने के बाद फिर से गोबर को उसमें अच्छी तरह से सान दे और सानने के बाद में इसको मिलाएं एक बार मिलाने के बाद 24 घंटा छोड़ने से 24 घंटे के बाद इसका गोला बना कर इसका थपिया या गोईठा या इसका ये बना लें और तीन दिन तक धूप में सुखा लें, तीन दिन में सुख जाएगा, तो इसको एकठा करके रख लें, और आवशक्ता पढ़ने पर चूरा करके खेत में छड़काओ करें, इससे खेत की वुर्वरक्ता में खेत को एक पॉस्टिक आहार मिलेगा, इसमें जिवानों को और केच्वों को आहार मिलेगा, और खेच्वे और जिवानों को अच्छा हार मिलने से, उनके द्वारा छोड़े हुए वर्म कास्ट है, या जो माइक्रोब एनरजी को रिलिस करते हैं, उससे पासपोरस पोटास वगरा पेड़ को अच्छी तरह से प्राप्त होगा, धन्यवाद.